आप सभी को नमस्कार। राजीव जी कहते थे, भारत एक प्राचीन देश है, लेकिन एक युवा राष्ट्र है। उन्हीं के शब्दों में, मैं नौजवान हूँ और मेरा भी एक सपना है। मेरा सपना है भारत को मजबूत, स्वतंत्र, आत्मनिर्भर और दुनिया के सभी देशों में से प्रथम स्थान में लाना और मानव जाति की सेवा करना। आज जब हम राजीव जी के इन शब्दों को याद करते हैं तो समझ आता है कि देश के युवाओं और देश के किसानों के बिना यह सपना पूरा नहीं हो सकता। देश के किसानों से राजीव जी का अटूट लगाव था। उन्होंने कहा था, यदि किसान कमज़ोर हो जाते हैं तो देश आत्मनिर्भरता खो देता है, लेकिन अगर वो मजबूत होते हैं तो देश की स्वतंत्रता भी मजबूत होती है। अगर हम कृषि की प्रगति को कायम नहीं रख पाए तो देश से हम गरीबी नहीं हटा पाएंगे। छत्तीसगढ़ की कांग्रेस सरकार ने राजीव जी के इन सपनों को साकार करने के लिए कुछ ठोस कदम उठाए हैं। इन कदमों से लाखों किसानों का आर्थिक स्तर निरंतर सुधर रहा है। उनके जीवन में उम्मीद की किरण दिखाई देती है। परिवार में खुशी का माहौल है। मुझे खुशी है कि राजीव गांधी किसान न्याय योजना के अंतर्गत सरकार ने सब्सिडी के अलावा छत्तीसगढ़ के किसानों के उत्थान के लिए और भी बहुत से सराहनीय फैसले लिए थे, जो दूसरे प्रदेशों के लिए एक मिसाल है। राज्य सरकार के इन फैसलों से जहां उत्पादन में वृद्धि हुई है, वहीं किसानों की इनकम में बढ़ोतरी का एक नया रिकॉर्ड कायम हुआ है। छत्तीसगढ़ की कांग्रेस सरकार ने न केवल भूस्वामियों के लिए बल्कि भूमिहीन कृषि मजदूरों के लिए भी अनेकों सार्थक कदम उठाए हैं।
राजीव गांधी ग्रामीण भूमिहीन कृषि मजदूर न्याय योजना का मुख्य उद्देश्य राज्य के ग्रामीण आंचल के भूमिहीन परिवारों, नगर पंचायत क्षेत्रों और सभी अनुसूचित क्षेत्रों के बेहद गरीब पिछड़े लोगों को आर्थिक सहायता प्रदान करना है। ऐसे परिवार जिनके पास खेती की ज़मीन नहीं है और वे मनरेगा या कृषि मजदूरी से जुड़े हैं, उनको भी इस योजना का लाभ मिल रहा है। इस योजना के माध्यम से छत्तीसगढ़ सरकार ने अब तक लाखों परिवारों को सात हजार रुपए की सालाना सहायता भी दी है। मुझे इस बात का संतोष है कि छत्तीसगढ़ में भूपेश बघेल जी के नेतृत्व में कांग्रेस सरकार राजीव जी के सपनों को साकार रूप दिया है। समाज के सभी क्षेत्रों, वर्गों, समुदायों और जन जन के जीवन स्तर को सुधारने की दिशा में अपने को समर्पित किए हुए हैं। सही मायने में राजीव जी के प्रति यही सच्ची श्रद्धांजलि है। धन्यवाद।